Hello dear friends, once again welcome back to our YouTube channel Nanda nursing life. प्यारे दोस्तों, ESIC की ओर से nursing के कुछ वैकेंसी निकाली गई है। सो इसी के बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे। इस वैकेंसी में कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, कब तक अप्लाई करना है, कैसे अप्लाई करना है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, पूरी डिटेल्स इस वीडियो में जानेंगे। सो वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक बने रहे एंड साथ के साथ इंडिया के हर एक nursing vacancy का अपडेट पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड पास में जो बेल आइकन है उसके ऊपर प्रेस करके ऑल में डाल दीजिए ताकि आने वाले समय पे जितने भी वैकेंसी के रिलेटेड वीडियो चैनल में अपलोड होते होते आप लोग को पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो चलिए जानते हैं आज के इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में एंड वीडियो को शुरू करते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, यही है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो ESIC की ओर से निकाली गई है। डेट 21 दिसंबर 2021 को निकाली गई है ये नोटिफिकेशन, जो nursing कॉलेज के लिए है। ये nursing कॉलेज है ESIC college of nursing Indira Nagar Bengaluru के लिए कुछ वैकेंसी निकाली गई है पार्ट टाइम लेक्चर के लिए। सो ये जो पार्ट टाइम लेक्चर वैकेंसी निकाली गई है, walk in interview for engagement of visitings. So walk in interview के माध्यम से आप लोग को ये जो part time lectures recruitment fulfil किया जाएगा। सो, देखिए, बहुत सारे जगह में ये जो वैकेंसी निकाली गई है। सो, कनाडा में तो देखिए कनाडा जो है ना dear friends, part time lectures is in given subject. So subject wise vacancy निकाली गई है, पोस्ट निकाली गई है। सो कनाडा सब्जेक्ट जो है उसके लिए एक ही वैकेंसी निकाली गई है अनरिजर्व वाला। देन साइकोलॉजी सब्जेक्ट के लिए uh, एक वैकेंसी निकाली गई है अनरिजर्व वाला। देन इंग्लिश सब्जेक्ट के लिए एक वैकेंसी निकाली गई है अनरिजर्व वाला। देन न्यूट्रिशन सब्जेक्ट के लिए एक वैकेंसी निकाली गई है। देन सोशियोलॉजी के लिए एक वैकेंसी निकाली गई है अनरिजर्व वाला। Then introduction to computer science in nursing, ये भी एक ही वैकेंसी निकाली गई है। तो डियर फ्रेंड्स, तो सब्जेक्ट वाइज कुछ कुछ आप लोग को थ्योरी क्लास दिया गया है, ये थ्योरी क्लास करना पड़ेगा। देखिए कनाडा सब्जेक्ट जो है थर्टी थ्योरी रहेगा, थर्टी आवर्स का थ्योरी रहेगा। ये सब थ्योरी वाइज आपको डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है। एंड इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है, जो लोग पोस्ट ग्रेजुएशन किए हैं, एमएससी किए होंगे वही लोग अप्लाई कर सकते हैं। जो लोग एमएससी nursing किए होंगे वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। जो लोग एमएससी किए होंगे, देन एम एमसीए किए होंगे, then B in computer science किए होंगे, वही लोग अप्लाई कर सकते हैं। देखिए MA MSc post graduate graduate candidate वाला लोग ये वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
तो डियर फ्रेंड्स, एज लिमिट रखा गया है अप टू 67 ईयर्स कैंडिडेट्स वाला लोग अप्लाई कर सकते हैं, जो लोग 67 एज तक है। Not more than 67 years candidates वाला लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो मिनिमम मैक्सिमम 67 ईयर्स तक कैंडिडेट्स वाला लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो पर थ्योरी आवर को मिलेगा four hundred rupee. So per hour and practical के लिए टू हंड्रेड रुपी मिलेगा पर आवर के लिए। सो यही है आप लोग का सैलरी रेमुनरेशन रहेगा आप लोग का। The number of post is provisional and may increase or decrease depend on actual requirement. Requirement के हिसाब से ये बढ़ सकता है और कम भी हो सकता है। तो date and time of registration for interview fourth January 2022 है। जनवरी फोर्थ, जनवरी चार तारीख को हो जाएगा, ट्यूसडे के दिन होगा आप लोग का इंटरव्यू एंड रजिस्ट्रेशन भी होगा। नाइन थर्टी सुबह साढ़े नौ बजे से टेन थर्टी तक होगा आप लोग का रजिस्ट्रेशन। उसके बाद इंटरव्यू भी शुरू हो जाएगा। Then date and time of document verification fourth January 2022 nine thirty A M onwards हो जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी। एंड इंटरव्यू स्टार्ट हो जाएगा टेन थर्टी ऑनवर्ड्स, सुबह टेन थर्टी से आप लोग का शुरू हो जाएगा। फोर्थ जनवरी 2022 को आप लोग का इंटरव्यू भी स्टार्ट हो जाएगा। सो एंगेजमेंट ऑफ विजिटिंग और part time lectures on hourly basis shall be for the academic year 2021-22। So 2021-22 के लिए, जो एकेडमिक ईयर 2021-22 के लिए आप लोग को पार्ट टाइम लेक्चर के हिसाब से ये रिक्रूटमेंट किया जा रहा है। So the crucial date for determining the age limit, work experience and other criteria regarding eligibility for the post shall be date of interview, that is fourth January 2022। So fourth January 2022 तक आप लोग का जो एज लिमिट, वर्क एक्सपीरियंस, जितने भी सारे क्राइटेरिया रखा गया है उसी हिसाब से आप लोग को उसी दिन के पहले से आप लोग का काउंट किया जाएगा, बाद में नहीं काउंट किया जाएगा। जितना मान लो आप लोग का एक्सपीरियंस फोर्थ जनवरी 2022 के बाद यदि फुलफिल हो रहा है एक्सपीरियंस तो आप लोग का वो काउंट नहीं किया जाएगा। उससे पहले आप लोग का जो क्राइटेरिया रखा गया उसी हिसाब से आप लोग को उसी के जो क्राइटेरिया रखा गया है उसी क्राइटेरिया फुलफिलमेंट होना चाहिए। देन कुछ टर्म एंड कंडीशन है dear friends. Then selection procedure है, आप लोग का इंटरव्यू के माध्यम से आप लोग का सिलेक्शन किया जाएगा। देखिए, selection will be purely based on performance in interview conducted by the selection board. Selection board के माध्यम से होगा। देन डॉक्यूमेंट सबमिटेड करना पड़ेगा। Two sets of self attested photocopy clearly legible and along with application and originals to be produced for verification on the day of interview compulsorily. तो आप लोग को ओरिजिनल सर्टिफिकेट लेके जाना होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना होगा, at the time of interview लेके जाना होगा। An application for complete all respect entry and the documents required to be enclosed with photograph affixed on application may reach speed post or email to principal uh, hyphen nursing Indira Nagar dot K at the rate E S I C dot N I C dot in. इसी मेल में आप लोग को मेल करना होगा, मेल आईडी में। एंड आप लोग को hard copy to be submitted at the time of registration, जब आप लोग को इंटरव्यू के लिए जाएंगे उसी टाइम उसी हार्ड कॉपी को आप लोग को सबमिट करना होगा। इसी मेल आईडी में आप लोग को मेल करना होगा। एंड जब आप लोग को इंटरव्यू करने के लिए जाएंगे उसी टाइम आप लोग को जो भेजे होंगे उसी को दिखाना होगा at the time of interview. And सारा डॉक्यूमेंट्स आप लोग को सबमिट करना पड़ेगा, proof date of birth, S S L C certificates, qualification certificate, degree और year wise mark list, U G P G वाला, then experience certificate, Aadhaar card, then two passport size photograph and additional to addition to application form भी आप लोग जो फिलअप किए होंगे उसी को भी दिखाना होगा। एंड डियर फ्रेंड्स, यही है वो एप्लीकेशन फॉर्म फॉर्मेट, इसको आप लोग को फिलअप करना होगा। एंड जो सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे उसी सब्जेक्ट टीचर के लिए, जो सब्जेक्ट टीचर अब जो सब्जेक्ट पढ़ाएंगे उसी सब्जेक्ट को टिक करना होगा। कन्नड़ा के लिए आप कन्नड़ा करेंगे, इंग्लिश सब्जेक्ट पढ़ाएंगे तो इंग्लिश सब्जेक्ट करना होगा। एंड आप लोग को फिलअप करना है पूरा डिटेल्स, आपका नाम लिखना है, फादर्स नेम लिखना है, मदर्स नेम लिखना है, देन आप लोग का age, religion, nationality, mobile number, mail ID, Aadhaar number, address, permanent address देना है, करस्पॉन्डेंस एड्रेस देना है, आप लोगों को एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स देना है, देन एक्सपीरियंस डिटेल्स देना है, देन आप लोग का डिटेल्स डिक्लेरेशन देना है लास्टली, एंड डेट प्लेस डाल के आप लोग का सिग्नेचर करना है। यहाँ सिग्नेचर करने के लिए मत भूलिएगा एंड अपना नाम लिख दीजिएगा यहाँ, एंड आप लोग को मेल करना होगा। तो डियर फ्रेंड्स, ये वीडियो यदि आप लोग को इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो वीडियो को जरूर लाइक करें एंड शेयर करें अपने दोस्त लोग के लिए। एंड चैनल को नए नए देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाना, ताकि आने वाले समय पे जितने भी nursing रिलेटेड अपडेट चैनल में अपलोड होते होते आप लोग को नोटिफिकेशन मिलते रहेगी। तो डियर फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं एक नए जानकारी के साथ, एक नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.